Hello friends, welcome back to my channel Deep art. तो फ्रेंड्स, मैं आपके लिए लेके आई हूँ आज कुछ kitchen tips, kitchen hacks जो मैंने सोचा कि आप लोगों के साथ शेयर किए जाएं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हमारा kitchentips's ये है कि आ, इस तरह घी लेना है हमने। थोड़ा सा जब भी हमारा दूध रखा हो तो हम सिम पे रख के अक्सर छोड़ जाते हैं। तो फ्रेंड्स, ये इस तरह भगोने के कॉर्नर में हम लगाएंगे तो ये हमारा दूध का उफान आएगा तो वो निकलेगा नहीं, बार बार वापस अंदर ही रहेगा, क्योंकि ये ऑयल ऐसे हमारा घी लगाने से ये स्लिप होगा और ये हमारा दूध बाहर नहीं निकलेगा। तो फ्रेंड्स, इस तरह ही ये कुकर का ढक्कन है। अक्सर हमारा यहाँ से आ, क्या होता है, इसको ढक्कन को उल्टा करना है और इधर भी हम अपना ये घी लगा देंगे। इससे क्या होगा कि कई बार दालों वगैरह हमने रखी होती है तो उसका पानी बाहर आता है, तो ऐसे करने से वो बाहर नहीं आएगा। फ्रेंड्स, अब अगला टिप्स ये है कि इस तरह जोत बत्ती बहुत सारी मैंने ले ली। अक्सर क्या होता है कि जब मंदिर में जोत करते हैं तो हम, हमें घी kitchen में से लाना पड़ता है अलग से, जोत अलग से लेनी पड़ती है, फिर हम ऐसे काम थोड़ा सा हमें कठिन लगता है। तो हमने क्या करना है फ्रेंड्स, डायरेक्ट इसमें से बस जोत उठाई और रखी। तो ये फ्रेंड्स मैंने आ, मतलब करके रख ली थी घी में अपनी जितने भी है दस बीस करके रख लो। अगला टिप्स ये है फ्रेंड्स, ये अक्सर हमारा ये कद्दूकस वाला क्या होता है कि ये आ, कम कद्दूकस करने लग जाता है। तो इस पे हमने क्या करना है, कोई भी छोटा सा पत्थर, स्टोन या कोई दीपक जैसे मैंने लिया है, उसको अच्छे से ऐसे कद्दूकस कर लेना है तकरीबन पाँच दस मिनट के लिए। तो इसके दंदे होते हैं वो तेज़ हो जाती है फ्रेंड्स ऐसा करने से। और ये हम साथ के साथ इसके चाकू को भी हम ऐसे कर लेंगे दो चार मिनट के लिए, तो इसका भी धार चाकू की भी तेज़ हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, ये टिप्स बहुत ही अच्छा है, आप ज़रूर इसे कर कर देखना। इस तरह कद्दूकस कोई भी हमारा बड़ा या छोटा है उसकी धार तेज़ करने का ये सबसे अच्छा हमारा टिप्स है। ये देखिए, इस तरह कुछ भी अदरक गाजर वगैरह हम कद्दूकस कर सकते हैं, तो वो हमारा काम फटाफट हो जाएगा। अगला टिप्स ये है कि फ्रेंड्स, इसी तरह हमने विनेगर लेना है। तो मैं अब ये कद्दूकस को देखिए कैसा गंदा हो चुका है, इसको मैं क्लीन करके दिखाऊंगी। विनेगर बहुत ज़रूरी है हमारे लिए फ्रेंड्स, kitchen में इसका होना बहुत उपयोगी है। इसको क्या करना है, एक दो मिनट के लिए ऐसे हम लगा देंगे और ऐसे रफली हैंड से इसको ज़्यादा घिसने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि विनेगर है ही ऐसी चीज़। इससे ये देखिए दो चार हल्के हाथों से ऐसे करेंगे तो ये जो भी इसके ऊपर हमारा काट जो भी इसके ऊपर लगा हुआ है वो सब मैल इसकी उतर के क्लीन हो जाएगी फ्रेंड्स। तो विनेगर का बहुत ही ज़्यादा उपयोगी है। ये देखिए कितना अच्छा आ, मेरा एकदम ऐसे लग रहा है कि जैसे मैंने अभी बाज़ार से ख़रीद के मैं लाई हूँ। देखिए फ्रेंड्स, और ये जो भी है सारा विनेगर से एकदम हमारा क्लीन हो जाएगा। और दूसरा टिप्स ये विनेगर का है फ्रेंड्स, अक्सर ये हमारी गैस पे ना दूध वगैरह निकल जाती है तो ये भी हमने दो चार मिनट के लिए ऐसे विनेगर को साइडों में लगा के रख देना है। उसके बाद हम हल्के हल्के हाथों से ऐसे रब करेंगे तो ये भी हमारा अच्छे से क्लीन हो जाएगी। तो फ्रेंड्स मैं तो अक्सर विनेगर को इन कामों के लिए यूज़ करती हूँ, आप भी ज़रूर इसको इस्तेमाल कर कर देखना। इस तरह ये कई चीज़ों के हमारे काम में आता है। ये देखिए एकदम हमारी गैस क्लीन होगी और मैंने कोई भी ज़्यादा ज़ोर आजमाई नहीं करी, क्योंकि ज़्यादा करने से हमारी ये जो गैस है उसका कलर भी ख़राब होने का डर रहता है। तो इसलिए मैंने अंदर अंदर विनेगर दो चार मिनट के लिए रखा और ये देखिए, और फिर वो धीरे धीरे अपने आप ये हमारा जो भी दाग धब्बे हैं वो अंदर से बिल्कुल क्लीन कर देता है। तो फ्रेंड्स ये देखिए आज तो मेरा ये बिल्कुल ऐसे लग रहा है, ये दो चीज़ें हमने विनेगर से क्लीन की है और ऐसे लग रहा है बिल्कुल ही नया जैसे अभी मैंने बाज़ार से ख़रीदा हो। और अगला टिप्स ये है फ्रेंड्स, ये अक्सर हमारे घर में रसगुल्लों वगैरह के या और भी ऐसे छोटे छोटे ढक्कन मिलते हैं हमें, तो वो भी हमारे बहुत काम की चीज़ है, उनको भी हमने फेंकना नहीं चाहिए। इस तरह फ्रेंड्स मैंने कटर से क्या किया है, एक होल किया है और उसको मैंने छोटी मूसली में इस तरह एक ढक्कन के तौर पे यूज़ किया है। इस तरह कोई भी हमारा खाली कंटेनर है, डिब्बी वगैरह, तो उस पर भी हम इस तरह उसको ढक सकते हैं। तो फ्रेंड्स कोई भी हमारी उघाड़ी चीज़ है अगर, तो उस पर भी, अब जैसे ये राइस है तो इस पे भी मैंने इस तरह देखिए कोई भी हमारे दवाइयों का या कोई ऑयल वगैरह का ढक्कन है तो वो इस पे लगा के ये भी हमारा एक बहुत ही उपयोगी चीज़ बन जाती है। तो इसीलिए ये हमें कंटेनर के ढक्कन भी नहीं फेंकने चाहिए, ये भी हमारे kitchen में बहुत ही काम आते हैं। तो फ्रेंड्स अब अगला टिप्स ये है कि ऐसे मैंने मस्टर्ड ऑयल लिया है या आप नारियल का तेल भी ले सकते हो। ये हम मेरा बहुत ही पुराना नुस्खा है जो कि पहले मेरे दादी या नानी से मैंने अक्सर देखा करती थी। मैं जब भी दिवाली की कैंडल बच जाती थी और या दीवारों से हम उठाते थे दीपक वगैरह जो कैंडल, तो उनको हम चाकू से ऐसे कुचर के और इस तरह हम घर पे वैसलीन बनाते थे। तो फ्रेंड्स इस तरह मैंने ऑयल को गैस पे रख दिया है और उसको ऑयल को जब थोड़ा सा कड़कड़ा जाएगा ऑयल, तो इसमें मैं ये आ, अपनी सारी मोम है जो हम इसमें डाल देंगे। तो फ्रेंड्स, ये हमारी अब विंटर के लिए बहुत ही अच्छी कोल्ड क्रीम बन जाएगी, जो कि फटी हुई एड़ियाँ या जहाँ पे भी हमारे हाथों वगैरह पे जब हम बर्तनों वगैरह के काम करते हैं तो अक्सर ख़राब हो जाते हैं, फट से जाते हैं या ड्राई हो जाते हैं। तो फ्रेंड्स, इस तरह इसलिए देखिए मैंने ऐसे ही कंटेनर में निकाल लिया है। ये मेरी बन गई वैसलीन और इसको हम मैंने मस्टर्ड ऑयल में बनाया है। आप इसे कोकोनट ऑयल में भी बना सकते हो इसी तरीके से। और ये देखिए फ्रेंड्स बहुत ही ज़्यादा इससे हमारे खुश्की और सब कुछ मतलब पैरों की एड़ियों के सब क्रैक्स वगैरह सही हो जाएँगे। तो फ्रेंड्स, मैंने तो इसको डब्बी में भर के इस तरह रख लिया। फ्रेंड्स, पहले ये निविया की क्रीमें, कोल्ड क्रीमें वगैरह, वैसलीन कुछ नहीं चलता था, तो लोग ऐसे ही हमारे दादी नानी देसी जुगाड़ करते थे, ऐसे ही घर पे मोम ये वैसलीन बना के और हाथों पैरों को ऐसे ही प्रोटेक्ट करते थे। तो फ्रेंड्स, आप ये ज़रूर बनाकर देखना, ये बहुत ही हमारा फ़ायदेमंद टिप्स है। तो ये अक्सर कैंडल वगैरह जब ऐसे हमारे पास एक्स्ट्रा होती है या बची होती है तो इस तरह हमें बना के कंटेनर में डाल के वैसलीन के तौर पर यूज़ करनी चाहिए। तो ये देखिए, इस तरह मैं आपको लगा के दिखा रही हूँ। ये ड्राई हो रहे थे पैर, ये देखिए बिल्कुल इस पर एकदम से ये वैसलीन लगाने से बिल्कुल हमारा पैर एकदम सॉफ्ट हो जाएगा। और इसी तरह ही हम हाथ पे लगाएंगे तो हमारी ये खुश्की वगैरह दूर हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, ये विंटर में हमारे लिए बहुत ही उपयोगी है। तो फ्रेंड्स, अगला टिप्स मेरा ये है, गैस के बर्नर अक्सर ये भी ख़राब हो जाते हैं। तो फ्रेंड्स, विनेगर का, हाँ जी, विनेगर का मैंने पहले भी आपको दो उपयोग बताए हैं और ये तीसरा देखिए, इस तरह क्या लेना है, विम लिक्विड लेना है, विनेगर और ये मीठा सोडा, इन तीनों चीज़ों को कटोरी में डालकर अच्छे से इसको हम बर्नर को डिप कर देंगे और ये धीरे धीरे देखिए बिल्कुल इसको क्लीन कर देगा। फिर हमें हल्के हाथों से इसको ऐसे रब करेंगे तो ये हमारा एकदम चमकने लग जाएगा, कालापन इसका सारा ख़त्म हो जाएगा फ्रेंड्स। तो देखिए, और फ्रेंड्स अब ये देखिए कि अक्सर क्या होता है कि जब हम बाज़ार में अपने भगोनों वगैरह के ढक्कन लेने जाते हैं तो बहुत ज़्यादा महंगे आते हैं। तो मैंने क्या ये जुगाड़ लगाया है, इस तरह मैंने ना एक प्लेट ली है बड़ी और उसके बीच में ना सेंटर में मैं ऐसे एक बड़ी कील से होल कर दूंगी और ये मेरे पास एक ऊपर का ये पड़ा था, तो ये फ्रेंड्स फ्री में हमारा कढ़ा <coughs> कढ़ाई भगोना ढकने के लिए एक ढक्कन बन जाएगा। तो फ्रेंड्स, इस तरह कील और हथौड़ी से मैं इसे ठोक कर एक होल कर दूँगी और फिर जो मेरे पास नट इसका पड़ा है उसको मैं इसके अंदर डालकर एक बहुत ही सुंदर हमारा ढक्कन बन जाएगा। तो फ्रेंड्स, आप भी ये ज़रूर ट्राई करना। ये देखिए, एक बार हल्का सा हो गया और इसको जब हम दो चार बार अच्छे से करेंगे तो ये हमारा अच्छे से बन जाएगा। तो फ्रेंड्स इस तरह देखिए, अब ये मैं बड़े वाला नट डालूँगी और पीछे से मैं फिर हम जो मेरे पास एक पड़ा था एक्स्ट्रा, इस तरह हम घर पे ला के भी अपने ये डाल सकते हैं फ्रेंड्स। तो ये फ्री में हमारा इस तरह भगोना वगैरह, कढ़ाई वगैरह ढकने के लिए एक ढक्कन बन जाएगा। तो फ्रेंड्स, I hope आपको मेरे ये Tips n tricks पसंद आए हों। तो प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना और शेयर करना। और इस तरह मैं आपके लिए और भी Tips n tricks लेके आती रहूँगी। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ओके, बाय बाय।